सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप रोब्लॉक्स गेम जो है खेलते हैं उसके अंदर आप किसी भी गेम के सर्वर से कनेक्ट होने का जब भी ट्राई करते हैं, आपको पता ही है रोब्लॉक्स के अंदर बहुत सारी गेम्स हैं। जब भी आप उनमें से किसी भी गेम के साथ उसके किसी भी सर्वर के साथ कनेक्ट होने का ट्राई करते हैं तो आपको ये एरर देखने को मिलता है, fail to connect to the game, और कुछ इस तरह से आपको ये एरर कोड आएंगे, error code 279। अगर आपको ये एरर कोड आ रहा है तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, इस वीडियो में आपको क्या करना होगा इस प्रॉब्लम छुटकारा पाने के लिए, जिससे आप किसी भी गेम के सर्वर से कनेक्ट हो सकते हैं, फिर से आपको ये एरर देखने को नहीं मिलेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है गाइज, सबसे पहला काम प्ले स्टोर में आना है, आपको रोब्लॉक्स का सर्च करना और यहाँ से रोब्लॉक्स को कर लेना है अपडेट। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अप टू डेट करके रखी है ये गेम। तो अगर आप अपडेट नहीं करेंगे तो मे भी हो सकता है कि ये टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही हो। सबसे पहले तो आप मेक श्योर रोब्लॉक्स को अपडेट कर लें। जैसे ही आप रोब्लॉक्स को अपडेट कर लेंगे उसके बाद आपको क्या करना है, अपना जो फ्लाइट मोड है आपके मोबाइल में, आपका एयरप्लेन मोड जिसको हम बोलते हैं फ्लाइट मोड, उसको यहाँ पर आपको ऑन कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं एयरप्लेन मोड को ऑन किया, मेरे नेटवर्क्स वगैरह वो है जो चले गए हैं ऊपर से। अब इसको मैं बंद करता हूँ और नेटवर्क्स वगैरह मेरे रिफ्रेश होकर आ जाएंगे। अगर मुझे इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो यहाँ से सॉल्व हो जाएगी, वो एरर भी मुझे देखने को नहीं मिलेगा। तो ये काम आपको ज़रूर कर लेना है। Then उसके बाद ये सब करने के बाद भी प्रॉब्लम एज it is बनी रहती है तो उसके बाद आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद मैनेज ऐप्स है, मैनेज ऐप्स पर आइए। उसके बाद सर्च बार है, सर्च बार में आपको लिखना होगा रोब्लॉक्स। यहाँ पर इसको ओपन करते हैं। रोब्लॉक्स को ओपन करने के बाद स्टोरेज है, स्टोरेज पर क्लिक करिए। Then नीचे क्लियर डेटा है, इसका आप क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। जैसे आप इसका क्लियर ऑल डेटा करेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसके साथ साथ एक और काम आपको करना होगा, यहाँ पर आपको ऐप परमिशंस देखने को मिल रही है, इसको ओपन करिए। जितनी भी परमिशंस होंगी गाइस इस यहाँ से आपको अलाउ कर देनी है। देख सकते हैं don't allow है, यहाँ से अलाउ करिए। बारी बारी से सभी परमिशंस को आपको अलाउ करना होगा। कर देते हैं सभी परमिशंस को अलाउ। बैक बैक, ये शो नोटिफिकेशन करवा दीजिए। सभी को अलाउ करने के बाद बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अब आपको अपने पावर बटन को दबाना है या फिर अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना है या पावर ऑन ऑफ कर लेना है।
ये सब करने के बाद आप देखेंगे जैसे ही आपकी जो है फ़ोन ऑन होगा और आप अपनी गेम को ओपन करने के लिए ट्राई करेंगे, किसी भी गेम के सर्वर से कनेक्ट होने का ट्राई करेंगे तो इसलिए आप जो है कनेक्ट हो पाएंगे। आपको किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। ये काम आपको ज़रूर से कर लेना होगा गाइस। सो गाइस बस आज के वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको ये वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.